मशहूर शायर Jan Nisar Akhtar के सुपुत्र, मशहूर गीतकार और शायर Javed Akhtar का जन्मदिन 17 जनवरी 1945 को Sitapur में जन्म। उनके पिता Jan Nisar Akhtar भी एक प्रमुख उर्दू कवि थे। Javed Akhtar का बचपन से ही शायरी से गहरा नाता रहा है। उन्होंने जीवन के उतार चढ़ाव को बहुत करीब से देखा है, इसलिए उनके काव्य में जीवन को बहुत मजबूती से महसूस किया जा सकता है। उनके गानों की खूबी यह रही है कि वो आसानी से दूसरों को अपनी बात समझा देते हैं। उन्होंने अपनी मैट्रिक की पढ़ाई Aligarh Muslim University से की और उसके बाद भोपाल के Sophia College से स्नातक की उपाधि प्राप्त की, लेकिन कुछ दिनों के बाद ही उन्होंने 1964 में फिल्मों में संवाद लिखने के अपने सपने को पूरा करने के लिए महज सौ रुपये के वेतन पर मुंबई आकर काम करना शुरू कर दिया। इस दौरान उन्होंने कई फिल्मों के संवाद लिखे, लेकिन उनमें से कोई भी बॉक्स ऑफिस पर सफल नहीं हुई। Javed Akhtar की मुलाकात मुंबई में सलीम खान से हुई और दोनों साथ काम करने लगे। 1970 में ब्लॉकबस्टर फिल्म अंदाज की सफलता के बाद दोनों ने कई अच्छी फिल्मों में संवाद लेखक के रूप में काम किया और सफल भी हुए। इनमें Hathi Mere Saathi, Sita Aur Geeta, Zanjeer, Yaadon Ki Baaraat जैसी सुपरहिट फिल्में शामिल हैं। 1987 में आई फिल्म मिस्टर इंडिया के बाद सलीम जावेद की सुपरहिट जोड़ी अलग हो गई और जावेद लगातार फिल्मों के डायलॉग लिखते रहे। उन्हें आठ बार फिल्मफेयर पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। साहित्य जगत में उनके बहुमूल्य योगदान के लिए 1999 में उन्हें पद्मश्री पुरस्कार और 2007 में पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया। फिल्म निर्माता, बॉर्डर, गॉडमदर, रिफ्यूजी और लगान के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता Javed Akhtar अभी भी गीतकार के रूप में बॉलीवुड में सक्रिय हैं।
अधिक अपडेट के लिए हमारे चैनल लुक Digital को सब्सक्राइब करें।